सुप्रीम कोर्ट से जो है BMC को लेकर आज फैसला आ गया है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया है कि BMC में विरोधी पक्ष का जो नेता रहेगा वो Congress Party से ही रहेगा। इसी सिलसिले में बातचीत करने के लिए हमारे साथ जो हैं Congress Party के नेता और BMC में विरोधी पक्ष के नेता जो हैं रवि राजा जी मौजूद हैं। सर, क्या कहेंगे, आज जो है सुप्रीम कोर्ट ने आप, सुप्रीम कोर्ट से आपको बड़ी जीत मिली है।
सुप्रीम कोर्ट का आज जो फैसला है उसका हम स्वागत करते हैं। कहीं ना कहीं जुडिशरी के ऊपर सबका भरोसा है और जो फैसला दिया गया है वो फैसला भाजपा के नेता प्रभाकर शिंदे जी ने हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसके विरुद्ध में सुप्रीम कोर्ट में गया था और सुप्रीम कोर्ट ने आज जो फैसला सुनाकर ये बता दिया है कि भाजपा हमेशा कुछ ऐसे चीज़ें मांगती है जिनको उन्होंने इनकार किया था। 2017 में चुनाव के बाद भाजपा जो विरोधी का भूमिका महानगर पालिका में निभा रही है, उनसे पूछा गया था कि आप विरोध भूमिका का जो पद लेना चाहते कि नहीं, लेकिन उन्होंने कहा कि हम नहीं लेना चाहते, हम पारी के रही बाहर ही करी, यानी वॉचमैन का, यानी वॉच गार्ड का भूमिका हम निभाना चाहते हैं। उसके लिए उसके बाद हमें पूछा गया और हमने स्वीकार किया, क्योंकि Congress Party के एक नगर सेवक होने के नाते Mumbai कर का जो प्रश्न है उसको जिम्मेदारी से हम उठाना चाहते हैं और चार साल से हमने वो जिम्मेदारी सही तरीके से निभाई है। आप जानते हैं कि Mumbai के जो प्रश्न है, विभिन्न प्रश्नों को लेकर हमेशा मनपा में हो, स्टैंडिंग कमेटी में हो, विभिन्न समितियों में हमारे नगर सेवक Mumbai के हित के लिए हमेशा उन्होंने उठाया है, बात को उठाया है और उसका समस्या को सुलझाने का काम यहाँ पर हमने किया है। आगे जो जो Mumbai कर का समस्या है उसको हम बखूबी से उसको सदन में रखेंगे और सत्ता में जो आज यहाँ पर बैठे हैं, अगर हमको उसका विरोध करना पड़े हम उसका ज़रूर विरोध करेंगे।
एक साल बाद BMC के चुनाव है, ऐसे में Congress Party की रणनीति क्या होगी आने वाले समय में?
देखिए, Mumbai Congress के आदरणीय अध्यक्ष भाई जगताप जी ने कहा है कि हम महानगर पालिका के चुनाव में Congress Party अपने स्वबल पर, अपने स्व बल पर और अपने दम पर चुनाव लड़ेंगे और उसका कार्यक्रम शुरू हो गया है। हम एक विजन बना रहे हैं और हम ये लोगों के पास जाएंगे कि हमारा विजन क्या है, हम क्या करने वाले हैं। आपने देखा 25 साल से शिवसेना सत्ते में बैठी है और 20 साल से शिवसेना के साथ में भाजपा है, एक दूसरे सत्ते में बैठकर यहाँ पर, यहाँ पर महानगर पालिका में यहाँ पर राज कर रहे हैं। तो हमारा विजन क्या है, हम लोगों को क्या देने वाले हैं, वो हम विजन बनाकर उस विजन के आधार पर Mumbai का क्या होगा, Mumbai के लिए हम क्या करेंगे, Mumbai के लिए क्या-क्या हम, हमारा काम होगा, उस आधार पर हम लोगों के पास जाएंगे और उसका शुरुआत हो चुका है। Mumbai Congress के आदरणीय अध्यक्ष भाई जगताप जी के नेतृत्व में हम 100 दिन का कार्यक्रम उसका सुनिश्चित, सुनिश्चित किया है और उस 100 दिन का कार्यक्रम में 100 वार्ड में जाएंगे और उसके बाद जो है बचा हुआ जो 117 है उस वार्ड का एक एक वार्ड में जाकर हम लोगों को मिलेंगे, उसकी समस्या हम जानेंगे और उस समस्या को सुलझाने का काम उस माध्यम से हम विजन बनाएंगे और 6 महीने के पहले उस विजन का जो आकार है हम लोगों के पास लेके जाएंगे।
नाना पटोले जो है नए प्रदेश अध्यक्ष बने हैं, तो उनसे क्या उम्मीद है? और
नाना पटोले जी एक डायनामिक अध्यक्ष है और Mumbai Congress के एक हमारे वो भी एक डायनामिक है, जानदार है। दोनों जब डायनामिक मिलते हैं तो एक डायनामिज्म होते हैं, यानी एक बारूद पड़ता है। तो कहीं ना कहीं इनका जो बारूद है, काम का बारूद, हम लोगों के पास लेके जाएंगे और उनके माध्यम से, अ, Maharashtra प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय नाना पटोले जी के नेतृत्व में, Mumbai Congress के अध्यक्ष, अ, भाई जगताप जी के, अ, नेतृत्व में हम लोगों के पास जाएंगे और लोगों को बताएंगे एक नई संकल्पना लेकर हम आपके सामने आए हैं और Mumbai का हम आने वाले दिनों पर काया पलट करने का काम माध्यम से, Congress के माध्यम से होगा।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। थे रवि राजा जी, जिन्हें आज जो है सुप्रीम कोर्ट से बड़ी जीत जो है वो मिली है। DRV NEWS के लिए राहुल पांडे की रिपोर्ट।